दाऊद को पड़ा दिल का दौरा, कराची के अस्पताल में ventilator पर रखा गया। भारत के सबसे बड़े दुश्मन और उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई बम धमाके के mastermind underworld don Dawood Ibrahim को पाकिस्तान के कराची में दिल का दौरा पड़ने की खबर है। फिलहाल उसकी हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो दाऊद को कराची के एक अस्पताल में ventilator पर रखा गया है। इसके अलावा एक रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि पैरालिटिक अटैक के बाद दाऊद को ventilator में रखा गया है। बताया जा रहा है कि दाऊद को ब्रेन ट्यूमर हुआ था, जिसका ऑपरेशन पाकिस्तान के कराची में हुआ, लेकिन ऑपरेशन सफल नहीं हो पाया। अब उसके शरीर का दाहिना हिस्सा पूरी तरह से काम करना बंद कर दिया है। हालांकि अभी तक इस खबर की आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। दाऊद के परिजनों ने बताया अफवाह। दाऊद के पारिवारिक सूत्रों ने उस के दिल का दौरा पड़ने की खबर को खारिज किया है। उनका कहना है कि दाऊद पूरी तरह से ठीक है। उसके दिल का दौरा पड़ने की खबर अफवाह के सिवाय कुछ नहीं है। हालांकि उनका यह भी कहना है कि दाऊद अपनी पत्नी मेहजबीन के अंकल को देखने अस्पताल गया था। मेहजबीन के अंकल फिलहाल अस्पताल में भर्ती हैं। इसके अलावा एक चैनल से फोन पर बातचीत में दाऊद के सहयोगी छोटा शकील ने कहा कि दाऊद बिल्कुल ठीक है और ये खबरें पूरी तरह से अफवाह है। भारतीय खुफिया एजेंसियां रखे हुए हैं नजर। भारतीय खुफिया एजेंसियां अंडरवर्ल्ड Don daud ibrahim की हालत पर करीबी से नजर रख रही है। दाऊद उन्नीस सौ तिरानवे में हुए मुंबई बम धमाकों का मुख्य आरोपी है। इन धमाकों में दो सौ पचास लोगों की मौत हो गई थी। दाऊद तेईस साल पहले भारत से पाकिस्तान भाग गया था। वह पाकिस्तान में बैठकर लंबे समय से दुनिया भर में अपने आतंक की हुकूमत चला रहा है। हालांकि पाकिस्तान इस बात को अक्सर नकारता रहा है कि दाऊद उसके यहाँ छिपा बैठा है। दो हज़ार तीन में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने भी दाऊद को प्रतिबंधित सूची में शामिल कर लिया था।